सभी को मेरा नमस्कार। AJAY STAR LLB में आप एलएलबी में आप सभी का स्वागत है। विगत दो तीन चार दिनों से हम आप लोगों को जो है अपने यूट्यूब चैनल पे वीडियो अपलोड नहीं कर पाए हैं, यानी विषय के बारे में समझा नहीं पाए हैं, यानी जो भी विधि शास्त्र हम पढ़ा रहे थे कुछ निजी कारणों के वजह से और फिर से ये वीडियो कंटिन्यू हो गया है। तो हम चाहेंगे जो भी विद्यार्थी मेरे हैं, जो रेगुलर हैं, पढ़ रहे हैं, तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कराएँ, ताकि जो भी 2023 यानी फरवरी में जो एग्ज़ाम होने वाला है उनका एक बेहतर प्रदर्शन हो सके और उनको एक सीट मिल सके। अब इसी के साथ जो है मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज जो मैं ये पढ़ाऊँगा टॉपिक ऐतिहासिक विचारधारा के बारे में विस्तृत जानकारी के बारे में हम बताएंगे कि चार शाखाएं जो मुख्य रूप से मैंने इससे पूर्व के वीडियो में बताया था कि कौन-कौन चार शाखाएं मुख्य रूप से हैं। ऐतिहासिक है, विश्लेषणात्मक है, समाजशास्त्री है, दार्शनिक है, यथार्थवादी है और प्राकृतिक भी आता है, लेकिन मुख्य रूप से इन्हीं को ही अमेरिकन यथार्थवादी है मुख्य रूप से माना जाता है। लेकिन हम सबका उस संस्था के बारे में बताया मैंने, उसके संस्था के संस्थापक कौन है उसके बारे में बताया है। लेकिन आज से जो मेरा ये आज का वीडियो है, वीडियो है इसमें हम पूरा डीप में बताएंगे कि प्रत्येक शाखा के संस्थापक कौन है, उनकी विशेषताएं क्या हैं, उनके समर्थक कौन हैं, उनकी आलोचना कैसे की गई है, उसके बारे में हम बताएंगे और कौन-कौन एक ही शाखा में और कितने सिद्धांत प्रतिपादित हैं उसके बारे में आज हम लोग जानते हैं। तो जैसे देख लीजिए कि यहाँ पे जो है आप लोग ऐतिहासिक विचारधारा यानी ऐतिहासिक विचारधारा के बारे में आप लोग जानते हैं कि ऐतिहासिक विचारधारा के जो संस्थापक बोले जाते हैं वह Savigny को बताया गया है। विधि शास्त्रियों का मानना है कि ऐतिहासिक विधि विचारधारा के जो संस्थापक हैं वो Savigny को माना जाता है, जबकि अंग्रेजी दार्शनिक विधि के विचारधारा के यानी अंग्रेजी विधि के जो विचारधारा के जो समर्थक हैं यानी संस्थापक हैं उनको सर हेनरी मेन को माना जाता है। लेकिन सामान्य नियम अक्सर एमसीक्यू में जब भी पेपर बनता है तो उसमें देता है कि ऐतिहासिक विचारधारा के संस्थापक कौन है या प्रणेता कौन है, तो वहाँ पे आप Savigny को ही लगाइएगा। लेकिन जहाँ यह प्रश्न कर दे कि अंग्रेजी विधि के ऐतिहासिक विचारधारा के संस्थापक कौन है यानी आंग्ल विधि के, तो ऐसी स्थिति में जो है आप Savigny को न लगा के वहाँ पे आप सर हेनरी मेन को लगाइएगा। आगे के साथ देखिए हैं, आगे नेक्स्ट क्रम में हम चलते हैं कि जो ऐतिहासिक विचारधारा के संस्थापक तो हो गए हैं, अब इन संस्था के यानी विचारधारा के समर्थक कौन-कौन लोग हैं, यानी कितने लोग ऐतिहासिक विचारधारा से जुड़े हुए हैं। तो पहले नंबर पे आता है, मान लीजिए यहाँ मांटेस Savigny तो है ही है, मॉन्टेस्क्यू है, Savigny है, सर हेनरी मेन है, हीगल है, पोलाक है, हर हर्बर्ट स्पेंसर हैं, गिरके हैं, हिरुगो हैं, बर्क हैं, होकलर हैं, विनोग्रेडॉफ हैं। तो इसमें भी प्रमुख रूप से अगर आपको पढ़ना होता है तो इसमें भी इस विचारधारा के अंतर्गत तो आप Savigny को पढ़िएगा, हेनरी मेन को पढ़िएगा और मॉन्टेस्क्यू को पढ़िएगा और हर्बर्ट स्पेंसर के बारे में आप लोग पढ़िएगा और हीगल के बारे में पढ़िएगा। इन्हीं को मुख्य रूप से आपको जानना है। उसमें पूछता है कि कौन किस शाखा के समर्थक रहे हैं, तो इस ग्रुप यानी ये, ये शाखा के ऐतिहासिक विचारधारा के जो समर्थक हैं यानी संस्थापक और समर्थक, इनको एक ग्रुप में याद कर लीजिएगा ताकि इसी में से ही पूछता है डायरेक्ट कि कौन किस शाखा के समर्थक हैं। यानी इससे भी क्वेश्चन जो है यूपी पीसीएस जे में दो हज़ार तेईस के, तेईस के प्री में पूछेगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी क्रम में हम आगे बढ़ते हैं कि ऐतिहासिक विचार, ऐतिहासिक विचारधारा की प्रमुख विशेषताएं क्या हैं। तो हमें ये जानना चाहिए कि आखिर में ये ऐतिहासिक विचारधारा के समर्थक हैं, ये क्या कहना चाहते हैं, ये किनको विधि मानते हैं और किनको सबसे पहले प्राथमिकता देते हैं, यानी चारों शाखाओं में सबसे वरीयता ज़्यादा ये किनको देते हैं विधि के क्षेत्र में, क्योंकि सभी ने विधि को ही रिफाइन करने का प्रयास किया है, लेकिन सभी ने ये बताने का प्रयास किया है कि विधि जो संसद द्वारा बनाई गई विधि होते हैं उनको मान्यता देते हैं कुछ लोग। कुछ लोगों का मानना है कि विधि का उद्भव है राज्य द्वारा निर्मित नहीं है। कुछ लोगों का यह मानना है शाखाओं के अंतर्गत जो शाखा के समर्थक हैं कि जो यथार्थवादी पे ये, ये विधि का उद्भव हुआ है। कुछ लोगों का यह मानना है कि समाज में विधि का उद्भव हुआ है। तो ऐसी स्थिति में क्रम के तरीके से हम लोग पढ़ेंगे। ऐतिहासिक विचारधारा के समर्थकों का मानना क्या है, आखिर में वो क्या कहना चाहते हैं। तो ऐतिहासिक विचारधारा के समर्थकों का यह मानना है कि जो विधि है, विधि का उद्भव जो हुआ है वो रूढ़ि और प्रथाओं पे आधारित है। वो रूढ़ि और प्रथाओं को विशेष महत्व देते हैं, न कि राज्य की विधि को महत्व देते हैं। यानी संसद के द्वारा कोई अधिनियम पारित किया जाता है तो उस विधि को वो स्वीकार नहीं करते हैं। वो रूढ़ि और प्रथाओं को जो परंपरागत रूप से किसी समाज के समुदाय के द्वारा एक निश्चित नियम बनाकर उसको मान्यता दिया गया हो, उसको वो विधि के रूप में स्वीकार करते हैं। तो उन्होंने कुछ विशेषताएं बताया है, इसके बारे में हम जानेंगे। उनका यह मानना है कि विधि जो है, विधि जो है राज्य द्वारा निर्मित नहीं होती है। उनका यह मानना है विधि पाई जाती है, बनाई नहीं जाती है। वो समाज में किसी विशेष वर्ग के समुदाय द्वारा ऑलरेडी उसमें विद्यमान रहती है, ये बनाई नहीं जाती है, इनका निर्माण नहीं किया जाता है, स्वतः ही ये निर्मित हो जाती है, उनका यह मानना है। दूसरा, विधि का यह मानना है उनका, किनका ऐतिहासिक विचारधाराओं का, विधि का जो निर्माण हुआ है वो राज्य से पहले ही हुआ है। उनका यह मानना है कि विधि का जो निर्माण हुआ है राज्य से पहले हुआ है। अर्थात यह कहना है कि पहले सबसे पहले विधि का निर्माण हुआ, जो ऐतिहासिक विचारधारा वाले मानते हैं रूढ़ि और प्रथाओं के आधार पे, तो विधि पहले आई, उसके पश्चात तत्पश्चात राज्य अस्तित्व में आया। तो हम सबसे ज़्यादा पहले ऐतिहासिक विचारधारा को सपोर्ट करते हैं कि जो रूढ़ि प्रथा है उनके द्वारा जो विधि है हम उनको महत्व देते हैं, न कि राज्य के द्वारा निर्मित विधि को वो महत्व देते हैं।
तीसरा क्या कहता है कि जो विधि का स्रोत जो है वो संप्रभुता को नहीं स्वीकार करते हैं। जो भी विधि का स्रोत होगा, यानी राजनीतिक शक्ति के शक्ति के द्वारा जो विधि का निर्माण किया जाएगा उसको महत्व नहीं देते हैं। वो ये कहते हैं विधि का जो स्रोत है वो क्या है, जन समाज की सहज अनुभूति होती है। जन समाज की सहज अनुभूति का मतलब यह होता है, विधि उनका यह मानना है कि जन यानी समाज के समुदाय के द्वारा जिनको उन्होंने मान्यता दिया है, जिस नियम एवं व्यवहार को मान्यता दिया है, जो रूढ़ी और प्रथाओं पे वह आधारित है, उन्हीं को वो विधि मानते हैं, न कि राजनैतिक संप्रभुता के समादेश है यानी राजनीतिक आदेश है, उसको वो विधि नहीं मानते हैं। तीसरा वो क्या कहते हैं, विधि का पालन जो है, चौथा ये कहते हैं, उनका विशेषता ये है चौथा, जो ऐतिहासिक विचारधारा वालों को मानना है कि विधि का पालन सामाजिक दबाव से होता है, न कि राजनीतिक आदेश से है। अब उनका तो मानना, हर विचारधारक अलग अलग अपनी बातें कहते हैं, उनका भी ये कहना सही है कि विधि का जो है हमेशा जो पालन होता है सामाजिक दबाव से होता है, न कि राजनीतिक संप्रभुता से वो होता है। उन्होंने क्या किया है, यानी सामाजिक दबाव से, यानी वो मानते हैं कि विधि जो है, विधि का जो पालन होता है उसके पीछे वो स्वतंत्र इच्छा होती है, वो स्वतंत्रता से उसका पालन किया जाता है, न कि किसी दंड यानी अनुशास्ति अनुशास्ति के द्वारा उसका पालन कराया जाता है। उनका ये मानना है, ऐतिहासिक विचारधारा वालों का मानना है। जबकि विश्लेषणात्मक शाखा में जाते हैं तो वहाँ पे ये बोलता है राज्य की संप्रभु शक्ति के द्वारा और अनुशास्ति के द्वारा वहाँ विधि माना जाता है, उसके संबंध में बताया गया है। और देखिए जो पांचवा बता रहा है इसमें, पांचवा विशेषता ये विधि शास्त्र की ये बता रहा है, विधि हमेशा जो है सीमित और कैसी होनी चाहिए, विशिष्ट होती है। जबकि कुछ विधि शास्त्रियों का यह मानना है, देखिए विधि हमेशा कैसा होना चाहिए, सीमित होनी चाहिए, एक समाज के विशेष समुदाय यानी तक सीमित होना चाहिए और उन्हीं के द्वारा इसका रूढ़ी और प्रथाओं के उत्पन्न होने से ही विधियों का निर्माण हुआ है, उनका यह मानना है। और उनका यह मानना नहीं है कि विधि जो है यूनिवर्सल होती है, असीमित होती है, उनका यह नहीं मानना है, वो मानना है कि सीमित होती है और विशिष्ट होती है। और क्या है, विधि जो है, विधि रूढ़ी एवं परंपराओं पर आधारित होती है। और क्या मानते हैं, विधि का जो उद्भव हुआ है या विकास हुआ है वो लोक शक्ति की चेतना, यानी लोक यानी लोक शक्ति जो से होता है उन्हीं चेतना से हुआ है। अर्थात इनका यह मानना है कि जब राष्ट्र का उदय होता है उसी दौरान विधि का भी उदय होता है, और जब राष्ट्र, कोई भी राष्ट्र जो है अपनी राष्ट्रीयता खो देता है तो ऐसी स्थिति में विधि भी उसी राष्ट्रीयता के खोने के साथ भी उसका अस्तित्व भी समाप्त हो जाता है। ये जो मैं पॉइंट बोला हूँ ये हमेशा प्री के क्वेश्चन में आता है, इसको आप एकदम नोटिस कर लीजिएगा। यानी ये कहता है कि जब राष्ट्र अपनी राष्ट्रीयता खो देता है तो विधि स्वतः ही क्या हो जाती है, समाप्त हो जाती है। ये क्वेश्चन आता है कि किस शाखा से ये संबंधित है, तो आप हमेशा किसको बताइएगा, ऐतिहासिक विचारधारा में। ये भी पूछता है कि विधि बनाई नहीं जाती है, वो पहले से ही क्या रहती है, समाज में क्या रहती है, विद्यमान रहती है, राष्ट्र में ही क्या होती है, वो विद्यमान रहती है। तो ये भी किसका समर्थन, किस शाखा का समर्थन कर रहा है, तो ये भी ऐतिहासिक विचारधारा का समर्थन कर रहा है। अब क्या हम जानेंगे, विधि जो है राष्ट्र की अंतर्चेतना का प्रतिनिधित्व करती है, यानी ये भी सही है। उनका यह मानना है कि जो राष्ट्र के जो जो जन समुदाय है उन्हीं के द्वारा जो है विधि जो है किसी पर्टिकुलर एरिया से यानी जन समुदाय के द्वारा निर्मित होती है और राष्ट्र की अंतर्चेतना यानी व्यक्ति के यानी लोगों के अंतर्चेतना यानी नियमों के द्वारा रूढ़ी जो रूढ़ी और प्रथाएं बनी हैं उन्हीं के अनुसार विधि का निर्माण हुआ है। और यही जो है अंतर्चेतना का ये यानी राष्ट्र के यानी विधि जो है राष्ट्र का प्रतिनिधित्व करता है, यानी रूढ़ी और प्रथाएं जो हैं यही विधि के रूप में राष्ट्र का प्रतिनिधित्व करते हैं। यही इन्होंने इतने नौ तरीके से इन्होंने ये परिभाषित करने का प्रयास किया है। इसको एकदम बहुत सरल भाषा में मैंने समझाया है, इसको आप जानिएगा। बहुत सारे विधि शास्त्रियों ने इनकी आलोचनाएं भी की हैं। जैसे विधि पाई जाती है, बनाई जाती नहीं, बनाई नहीं जाती, ऐसा नहीं है। अगर आप देखेंगे तो जो सर हेनरी मेन है, थोड़ी सी उनकी वो ऐतिहासिक विचारधारा के समर्थन करते हैं, लेकिन वो कहते हैं, Savigny कहते हैं इसका जो संबंध है यानी रूढ़ी और प्रथाओं तक सीमित है, लेकिन सर हेनरी मेन है उनका यह मानना है रूढ़ी प्रथाओं के साथ जो संसद के द्वारा यानी राज्य विधानमंडल द्वारा संप्रभु की शक्ति के द्वारा भी विधि को स्वीकार करते हैं। तो कहीं न कहीं ये चीज़ों को ये आलोचनात्मक इन्हीं की शाखा के समर्थक भी इनकी आलोचना कुछ मामलों में करते हैं। यहाँ पे ये हम जानेंगे। ये यूपी जे के पीसीएस में प्री में ये 2023 में जो फरवरी में एग्जाम होने वाला है उसमें आएगा। यही जो चीज़ें मैंने कोटेशन दिया है, पहला वाला और दूसरा वाला जो राष्ट्रीयता की खो देता है, इस विशेषता में से ये दोनों विशेषता आप हमेशा याद रखिएगा, ये अक्सर पूछता है। और क्या जानना है हमको, अब यहाँ जो कुछ प्रमुख सिद्धांत है यहाँ पे देखिएगा, ऐतिहासिक विचारधारा के कुछ प्रमुख सिद्धांत हैं। वो डायरेक्ट ये पूछता है कि ये सिद्धांत का प्रतिपादन किन्होंने किया है, तो इसके बारे में हम जानेंगे। तो यहाँ हम जानते हैं प्रमुख सिद्धांत ऐतिहासिक विचारधारा के, यानी जब भी, भी ये प्रमुख सिद्धांत यानी ऐतिहासिक विचारधारा के जो विधिशास्त्री हैं ये ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य में ही विधि का वर्णन करते हैं, यानी ऐतिहासिक परिचित मानिए रूढ़ी प्रथाओं को विशेष बल देते हैं। ऐसी स्थिति में उन्होंने कुछ सिद्धांत प्रतिपादित किया है। तो ऐतिहासिक विचारधारा के अंतर्गत जो तीन प्रमुख सिद्धांत है देखिएगा कौन कौन सा है। लोक चेतना का सिद्धांत, जिनको Volksgeist का सिद्धांत भी कहते हैं, यानी इनको तीन नामों से जाना जाता है, लोक चेतना का सिद्धांत, अंतर्चेतना का सिद्धांत, Volksgeist का सिद्धांत। यानी कहीं न कहीं ये पूछता है, यानी लोक चेतना के सिद्धांत के बारे में पूछता है, इस सिद्धांत के प्रतिपादक यानी जन्मदाता किसको माना गया है, तो यहाँ Savigny को माना गया है। दूसरा क्या है, ये पूछेगा कि विधि का जातीयतावादी सिद्धांत किस शाखा से संबंधित है। ये प्री के क्वेश्चन में है, विधि के जातीयतावादी सिद्धांत का संबंध किस शाखा से है, तो इसको भी बोला जाता है ऐतिहासिक शाखा से इसका भी संबंध है। यहाँ पे देख लीजिए, इस, इसका उद्भव कहाँ हुआ, तो जर्मनी में हुआ। यानी जर्मनी में जो है नाजी, नाजिया, नाजी जो, जो समुदाय है, यानी उन्होंने क्या किया था, सत्ता को हटियाने के लिए वहाँ पे जो है हिटलर जो है इस सिद्धांत का प्रतिपादन किया, यानी विधि की जातीयतावाद का सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया, तो जर्मनी में जो हुआ किसने किया, तो हिटलर के द्वारा, यानी उन्हीं के कार्यकाल के दौरान में, उन्हीं के दौरान में इस ये नाज, नाजितावादी सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया, एमसीक्यू में आता है। और क्या आता है, देखिए तीसरा ये आता है कि समाज जो है परिस्थिति के अनुसार, यानी कोई भी समाज जो है परिस्थिति के अनुसार जो है इस सिद्धांत का जो समर्थक, देखिए समाज जो है अपने स्थिति से संविदा की ओर संचलन करता है, यानी परिस्थिति से, स्टेटस से कोई भी समाज अपने हैसियत से किसकी ओर प्रवेश करता है, तो संविदा की ओर। फिर एक और सिद्धांत, यानी दो सिद्धांत इसमें है, एक ये हो गया और एक ये हो गया। देखिए एक कहता है स्थिति से समाज जो है संविदा की ओर संचलन करता है और संविदा से जो समाज जो है वो परिस्थिति की ओर संचलन करता है। तो ये दोनों सिद्धांत किस शाखा से संबंधित हैं, तो ऐतिहासिक विचारधारा से संबंधित है। और ये एक प्रश्न करेगा कि इस सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है, जन्मदाता कौन है, तो यहाँ पे सर हेनरी मेन का ही नाम आता है। और इन्होंने ही सर हेनरी मेन जो है समाज को है अध्ययन की सुविधा के दृष्टि से इन्होंने दो भागों में वर्गीकृत किया है समाज को। उनका यह मानना है कि समाज जो है एक स्थिर समाज होता है, जो समाज जो है समाज का समुदाय एक स्थिर समाज होता है, एक जो होता है विकासशील समाज होता है जो विकसित होते रहता है। इसी में ही ये सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। तो ये स्थिर समाज और विकासशील समाज का प्रतिपादन किसने किया, तो इन्होंने। फिर एक यही सर हेनरी मेन से ही एक और क्वेश्चन आता है कि, कि ऐतिहासिक विचारधारा के एक तुलनात्मक विधियों का अध्ययन, कई देशों का विधियों का अध्ययन करने के पश्चात जो है एक विधिक सिद्धांत, ऐतिहासिक विधिक सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया शोध से। तुलनात्मक विधिक सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया, तुलनात्मक विधिक सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया, तो उसका भी नाम आता है सर हेनरी मेन का। यही सारी चीज़ें हैं विशेषताओं में, इससे बाहर ऐतिहासिक विचारधारा से कोई प्रश्न बाहर नहीं आएगा। आप देख लीजिए, इसको शॉर्ट स्क्रीन ले लीजिए, यकीन मानिए इससे बाहर नहीं आएगा। इसको बहुत अच्छे तरीके से ये आप लोग तैयार कर लीजिएगा। इसी क्रम में हम नेक्स्ट वीडियो जो बनाएंगे वहाँ विश्लेषणात्मक शाखा से संबंधित आपका प्रश्न आएगा। और मैं चाहूँगा कि मेरे वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें कि मेरे चैनल जो है ये काफ़ी सोशल मीडिया पे ये भी फ्लो करे कि ताकि आम जनता, जो भी विद्यार्थी हैं, विधि के विद्यार्थी हैं या आम जनता है जो भारत के नागरिक हो या कहीं से हो, दूर दराज से हैं, जो उनको भी विधि की जानकारी होना चाहिए ताकि वो अपने अधिकारों की रक्षा कर सकते हैं। अपने अधिकार की तो रक्षा कर ही सकते हैं विधि का ज्ञान होने के साथ, वो दूसरे के भी अधिकारों की रक्षा कर सकते हैं और कहीं न कहीं वो विधि के क्षेत्र में भी उनको एक बेहतर अनुभव मिलेगा AJAY STAR LLB channel पे। तो इसलिए मैं चाहता हूँ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद।